हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel health is wealth में। मैं आज फिर एक प्रोडक्ट लेकर, उसका नाम है hatric three. तो दोस्तों आज हम लोग इसके बारे में बात करेंगे। उससे पहले अगर मेरे चैनल पे नए होंगे तो नीचे देखिएगा रेड कलर का सब्सक्राइब लिखा हुआ होगा, उसे एक बार आप लोग क्लिक कर लेंगे ताकि चैनल सब्सक्राइब हो जाए। और वहीं पे एक बेल आइकन आएगा, उसे भी आप लोग दबा लीजिएगा ताकि जो भी नए वीडियो आएगा उसका नोटिफिकेशन आपके पास जाते रहेगा और सबसे पहले वीडियो आप तक पहुंच जाएगा, ताकि आपको पूरी जानकारी मिलेगी इसका बेनिफिट क्या है, इसका साइड इफेक्ट क्या है और इसका डोजेस क्या है। ठीक है, तो हम लोग बात करते हैं इस मेडिसिन के बारे में, आपका ज़्यादा समय नहीं लेते हुए। तो दोस्तों ये hatric three है जो कि एरिस्टो कंपनी का आता है। यहाँ पे देख सकते हैं लोगो लगा हुआ है। और इसकी एम आर पी की दोस्तों अगर हम लोग बात करते हैं, इसका एम आर पी है थर्टी फोर रुपया, यानी कि चौंतीस रुपया इसका दाम है। ये मार्केट में सभी जगह अवेलेबल है, आपको ये मिल जाएगा, परचेज कर सकते हैं। ठीक है, ये दोस्तों टेन टैबलेट का स्टिक आता है। तो हम लोग बात करते हैं किन चीज़ों में फ़ायदा करता है। तो यह दोस्तों हम लोग को फ़ायदा करता है साइनस के प्रॉब्लम हो किसी व्यक्ति को तो उसमें बहुत ज़्यादा ये बेनिफिट देगा। सांस लेने में प्रॉब्लम हो किसी को, ठीक है, तो उसके लिए भी आप इसे यूज कर सकते हैं। खांसी हो या सर्दी हो, जुकाम हो, उसके लिए भी आप इसे यूज कर सकते हैं। यह दोस्तों टैबलेट है जो कि सर्दी, खांसी, बुखार सभी चीज़ में काम करता है। ये बुखार के लिए भी यूज कर सकते हैं क्योंकि इसमें देख लीजिए पैरासीटामोल लिखा हुआ है। ठीक है, पैरासीटामोल होता है जो फीवर में भी काम करता है। आपको जो कि अगर सर दर्द वगैरह हो रहा है तो सर दर्द में भी काम करेगा। अगर बदन दर्द हो रहा है तो उसमें भी काम करता है। अगर सूजन आपको हो गया कहीं पे भी, उसके में भी काम करता है ये पैरासीटामोल। एक मेडिसिन का एक काम नहीं होता है दोस्तों, ठीक है, इस चीज़ को गौर कीजिएगा। आपको कोई भी मेडिसिन हो जो कि एक फंक्शन में काम नहीं करता है, वो बहुत सारी चीज़ों में काम करता है एक मेडिसिन। इसलिए ऐसा नहीं है कि हम बता रहे हैं इस चीज़ों में काम कर रहे हैं और दूसरा बता रहा है यूट्यूबर की इन चीज़ों में काम करता है, ये गलत नहीं, वो भी सही है हम भी सही है। ठीक है, इसलिए एक मेडिसिन एक चीज़ में काम नहीं करता है, बहुत सारी चीज़ों में काम करता है। लेकिन हम लोग ये बात करते हैं कि हम किस सिम्टम पे बात कर रहे हैं। ठीक है, तो दोस्तों ये इन चीज़ों में काम करता है। उसके बाद अगर नाक बंद हो उसके लिए आप इसे यूज कर सकते हैं दोस्तों। आपको अगर नाक बंद होगा तो दोस्तों हो सकता है सर में दर्द हो सकता है, ठीक है, सर्दी से होता है, खांसी से आपको गले में दर्द हो सकता है, पैरासीटामोल आपको उसमें भी मदद करेगा। ठीक है, ज़्यादा अगर खांसी के कारण गले में बहुत दर्द हो रहा है उसके लिए भी आपको ये काम करेगा। टॉन्सिल वगैरह आपको बढ़ गया उसमें भी आपको ये काम करेगा, बहुत ज़्यादा बेनिफिट देगा। ठीक है, और इसकी डोजेस की हम लोग दोस्तों बात करें तो इसका डोजेज होता है वन टैबलेट सुबह शाम खाना खाने के आधे घंटे बाद। आप इसे ज़्यादा अगर आपको है तो उस तरह से थ्री टाइम्स भी इसे ले सकते हैं, सुबह दोपहर रात खाना खाने के आधे घंटे बाद इसे ले सकते हैं। ठीक है, थ्री टाइम्स भी। और जो इसकी साइड इफेक्ट की अगर हम लोग बात करें तो साइड इफेक्ट एक चीज़ हो सकती है कि आपको पेट में दर्द हो सकता है, वोमिटिंग हो सकता है, सर दर्द हो सकता है, चक्कर आ सकता है, मितली आ सकता है, ठीक है, शरीर में दाना हो सकता है, इचिंग वगैरह हो सकता है। अगर इस तरह का होता है तो अपने आसपास के डॉक्टर से जाकर तुरंत मिल लेंगे, या तो इसके बजाय आपको कुछ और दूसरा अगर दिखता है, आपको अगर तो आप उसके लिए भी डॉक्टर से जाके मिल लेंगे, ठीक है। और दोस्तों और कुछ जानकारी चाहिए इसके बारे में या तो किसी दूसरे मेडिसिन के बारे में पूछना होगा तो मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखिएगा मेरा कांटेक्ट नंबर है, आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। अगर किन्हीं को advertisement कराना होगा उसके लिए भी आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर देखिएगा नीचे मेरा कॉन्टैक्ट नंबर है, आप मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो ठीक है दोस्तों, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you दोस्तों।